Let's now compare just in time system and traditional system कि ट्रेडिशनली हम किस तरह काम करते हैं और जस्ट इन टाइम के अंदर uh, किस तरह काम किया जाता है। First let's look at inventory. Traditional जो Production सिस्टम है उसके अंदर इन्वेंट्रीज यूज़ की जाती है। हम समझते हैं कि इन्वेंट्री एक अच्छी चीज़ है, बफर क्रिएट किया जा रहा है, बट एक्चुअली क्या हो रहा है कि हम प्रॉब्लम्स हाइड कर रहे होते हैं इन्वेंट्री को यूज़ कर कर। इन्वेंट्री जहाँ हमारे प्रॉब्लम ज़्यादा होंगे उधर इन्वेंट्री हम ज़्यादा रखेंगे, सेफ्टी स्टॉक ज़्यादा बढ़ाएंगे, सो that ये जो सिस्टम नज़र आए कि स्मूथ रन कर रहा है। जैसे कि मैंने एग्जांपल दी थी पानी और रॉक्स की, कि although there are rocks underneath the surface, but surface इतनी ऊंची कर दी है कि ऊपर बिल्कुल सरफेस के ऊपर बिल्कुल लगता है जैसे स्मूथ फ्लो हो रहा है। तो उसकी वजह से वो वो जो पानी है बेसिकली हम उसको कह रहे हैं सिस्टम के अंदर, Production सिस्टम के अंदर, that is inventory. तो जितनी ज़्यादा इन्वेंट्री बढ़ाएंगे हमारे प्रॉब्लम जो है वो हाइड हो जाएंगे। जस्ट इन टाइम इसका बिल्कुल ऑपोजिट करता है, वो कहते हैं कि जी it should be minimal quantity होनी चाहिए, सिर्फ उतनी होनी चाहिए जिससे हम Production हमारे की रिक्वायरमेंट है, इसके अलावा इसके अंदर इन्वेंट्री को नहीं रखना चाहिए। Then there is deliveries का डिफरेंस है। ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम के अंदर डिलीवरी जो है वो लार्ज क्वांटिटीज़ में होती हैं और फ्यू नंबर्स में डिलीवर होते हैं। तो let's say truck load होगा और उसके अगर वो चाहिए एक वीक में ट्रक पूरा का मटेरियल कंज्यूम होगा तो वो फिर एवरी वीक डिलीवर कर रहे होंगे। जबकि जस्ट इन टाइम के अंदर जैसे मैंने बताया कि दिन के अंदर पाँच छः टाइम्स डिलीवरी हो रही होती है, तो उसका मतलब है कि ट्रक लोड नहीं होगा, बहुत कम क्वांटिटी के अंदर प्रॉब्ली एक कंटेनर लेकर जा रहे हैं और वो डिलीवर किया जा रहा है। तो उसकी वजह से जो डिलीवरीज हैं वो बहुत ज़्यादा होंगी और बहुत कम उसमें क्वांटिटी में ये कंपोनेंट्स मटेरियल होगा। Then lot size जो है ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चरिंग में लार्ज लॉट साइज यूज़ किया जाता है। रीज़न बीइंग कि सेटअप कॉस्ट बहुत हाई होती है, तो उसको स्प्रेड आउट करने के लिए ऑन।
यूनिट प्रोडक्ट, प्रोडक्ट के ऊपर, तो उसकी वजह से हमें ज़्यादा प्रोडक्ट प्रोड्यूस करना च-, पड़ता है कि ये जो फिक्स कॉस्ट है ये उसके ऊपर स्प्रेड आउट ज़्यादा नंबर के ऊपर हो जाए। ऑल्दो डिमांड इतनी नहीं होती तो वो फिर हम स्टोर करते हैं। जस्ट इन टाइम के अंदर सेटअप कॉस्ट और सेटअप जो है वो बहुत रिड्यूस कर दिया जाता है। जैसे मैंने बताया कि सिंगल डिजिट मिनट्स के अंदर ले जाते हैं, तो उस, उस बेसिस के ऊपर, अ, इतनी कम कॉस्ट हो जाती है कि ज़्यादा यूनिट्स प्रोड्यूस नहीं करने पड़ते और बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी के ऊपर वो, अ, जो कॉस्ट है वो स्प्रेड आउट होकर पर यूनिट कॉस्ट अच्छी खासी रिड्यूस हो जाती है। तो इस इधर लॉट साइज जो है जस्ट इन टाइम के अंदर बहुत स्मॉल लॉट साइज यूज़ किए जाते हैं। अ, जैसे मैंने बताया कि सेटअप जो है ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चरिंग में, अ, कम सेटअप्स किए जाते हैं, बहुत कम, तो लॉन्ग रन्स होते हैं, अ, मीनिंग के चार दिन Production की, उसके बाद सेटअप चेंज किया, उसको चे-, अ, एक मॉडल से दूसरे मॉडल के ऊपर शिफ्ट किया। जबकि जस्ट इन टाइम के अंदर, अ, सेटअप्स जो होते हैं वो क्योंकि Production बहुत स्मॉल क्वांटिटी के अंदर हो रही होती है, लॉट साइज बहुत स्मॉल होता है, तो बहुत फ्रीक्वेंटली सेटअप चेंज किया जाता है, एक मॉडल से दूसरे मॉडल में शिफ्ट तेज़ी के साथ की जाती है। और वेंडर्स को अगर आप देख लें जो कि सप्लायर्स का है, ट्रेडिशनल में, आ, यूजली शॉर्ट टर्म होता है, आ, बिडिंग फ्रीक्वेंटली कराई जाती है और रिलेशनशिप भी शॉर्ट टर्म रिलेशनशिप के बेसिस पर होता है, और एक, अ, लेट्स से सप्लायर को दूसरे के साथ एक किस्म के हम कहें कि बिडिंग के अंदर लड़ाया जाता है, so that, uh, we should get, uh, जिसको कहते हैं ना लो प्राइस के ऊपर मटेरियल मिल जाए। जबकि जस्ट इन टाइम के अंदर, अ, the suppliers are considered to be the partner, तो पार्टनर्स के साथ जिस तरह का, अ, रिलेशनशिप होता है वो सप्लायर्स के साथ होता है। तो एक बार सप्लायर, एक तो सप्लायर्स को सिलेक्ट करने में अच्छा खासा टाइम लगाया जाता है, but once they have selected a supplier, तो उसके अंदर फिर ये है कि उसको फुल सपोर्ट दी जाती है, क्योंकि क्वालिटी जो है, अ, वो सप्लायर के मटेरियल पे बहुत, अ, उसके ऊपर बेस बहुत करेगी, अ, क्वालिटी ऑफ आवर प्रोडक्ट। तो वो सप्लायर का अगर क्वालिटी अच्छी ना हुई तो उस बेसिस के ऊपर हमारे एंड प्रोडक्ट की भी क्वालिटी अच्छी नहीं होगी। तो इस बेसिस के ऊपर सप्लायर्स को हम एज ए पार्टनर कंसिडर करते हैं अपने सिस्टम के अंदर। और वर्कर्स को अगर हम देखें तो वर्कर्स का ट्रेडिशनल मैन्युफैक्चरिंग के अंदर we consider them as necessary for work कि जी हमें ज़रूरत है साइकोलॉजिकली जो हम uh, समझेंगे कि जी इनकी ज़रूरत है तो इसलिए हम इनको रख रहे हैं। जबकि जस्ट इन टाइम के अंदर उनको कंसिडर किया जाता है एज एन एसेट। तो एज ए एसेट जो वर्कर्स के साथ ट्रीटमेंट है वो डिफरेंट होगी कंपेयर टू सिर्फ इस चीज़ का कि जी ये ज़रूरत है तो इसलिए हम इनको uh, रख रहे हैं, इनसे काम ले रहे हैं। तो that is the difference between the two systems के उसकी वजह से तभी जो वर्कर्स की लॉयल्टी है with just in time company जिसने जस्ट इन टाइम इम्प्लीमेंट किया हुआ है उसके साथ ज़्यादा होती है compare to the traditional manufacturing वाली फर्म के साथ।